नमस्कार, मैं हूं शिवांगी, आप सबों का स्वागत है Bihari Media में। तो चलिए जानते हैं आज के 15 बड़ी खबरों को विस्तार से। पहली खबर है, देश से पुलिस राज खत्म, लोकसभा में पेश हुए तीन नए बिल, अंग्रेजों के कानून के सहारे हो रहे पुलिसिया जुल्म पर बड़ा स्ट्राइकर। देश से ज्यादातर लोगों को शायद ये नहीं पता होगा कि देश भर के कोर्ट कचहरी और पुलिस जिस कानून के तहत काम कर रहे हैं वो अंग्रेजों ने तैयार किया था। भारतीय लोगों पर कमान कसने के लिए अंग्रेजों ने 1860 में यानी एक साल पहले आईपीसी तैयार किया था। उसी दौर पर सीआरपीसी और इंडियन एविडेंस एक्ट तैयार हुआ। अंग्रेजों के बनाए इस कानून के तहत देश भर में पुलिस का राज चल रहा था। तो केंद्र सरकार ने आज इन तीनों एक्ट को खत्म कर नया एक्ट बनाने का ऐलान कर दिया है। लोकसभा में तीन नए एक्ट को पेश कर दिया गया है। केंद्र सरकार ने देश से राजद्रोह कानून का खत्म करने का ऐलान कर दिया है। गृह मंत्री अमित शाह ने शुक्रवार को लोकसभा में ब्रिटिश कालीन भारतीय दंड संहिता, दंड प्रक्रिया संहिता और भारतीय साक्ष्य अधिनियम की जगह लेने के लिए तीन नए विधेयक पेश किए। इनकी जगह पर भारतीय न्याय संहिता 2023, भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता 2023 और भारतीय साक्ष्य विधेयक 2023 लाया गया है। नए प्रावधानों के अनुसार अब पुलिस को किसी घर पे छापेमारी और जब्ती के दौरान वीडियोग्राफी करना जरूरी होगा। देश में कोई भी पीड़ित व्यक्ति किसी थाने में एफआईआर दर्ज करा सकता है। सात साल से ज्यादा सजा वाले हर आपराधिक मामले में फॉरेंसिक जांच जरूरी होगी। अगर कोई व्यक्ति एफआईआर कराता है तो पुलिस को 90 दिन में उस व्यक्ति को स्टेटस बताना होगा कि एफआईआर पर क्या कार्रवाई हुई। देश भर में ऐसे मामले सामने आते हैं जिसमें कोई व्यक्ति अपनी पहचा-, पहचान छिपाकर महिलाओं से यौन संबंध बना लेता है। ऐसे भी व्यक्तियों के खिलाफ कार्रवाई का पहले कोई कानून नहीं था, अब उनके खिलाफ कार्रवाई के लिए कानून बना है। अगली खबर है, बिहार शिक्षा विभाग में कमान एंड कंट्रोल सेंटर की शुरुआत, टोल फ्री नंबर पर शिकायत, जाने क्या होगा लाभ। बिहार शिक्षा विभाग में कमान एंड कंट्रोल सेंटर की शुरुआत की गई है। अब टोल फ्री नंबर पर शिकायत कर सकेंगे। बता दें कि निरीक्षण की प्रक्रिया को एक कदम और आगे बढ़ा दिया गया है। इससे सबसे बड़ा लाभ ये होगा कि अब किसी भी समस्या का 48 घंटे के अंदर निपटारा होगा, साथ ही कार्रवाई भी की जाएगी। फिलहाल क्लास 9 से 12 तक की स्कूलों के लिए ये सुविधा उपलब्ध कराई गई है। इसके बाद अब बीईओ, डीईओ, डीपीओ पर नजर रखी जाएगी। वहीं 15 अगस्त के बाद कक्षा 1 से स्नातक तक नजर रहेगी। इसकी खासियत ये है कि टोल फ्री नंबर पर एक साथ 34 लोग शिकायत दर्ज कर सका सकेंगे। किसी भी समस्या को साझा करने के लिए 14,417 पर कॉल किया जा सकता है।
बिहार में अब सरप्लस बिजली सरकार कर रही दूसरे राज्यों को बेचने का विचार। कभी बिजली की किल्लत झेलने वाला बिहार अब सरप्लस स्टेट बन गया है। पिछले दो वर्षों से बिहार के पीक डिमांड के मुकाबले बिजली की उपलब्धता काफी बेहतर हुई है। बिजली कंपनियों के एक अनुमान के मुताबिक मार्च 2024 तक बिहार के पास पीक डिमांड से करीब 30 फीसदी अधिक यानी बारह मेगावाट सरप्लस बिजली उपलब्ध होगी। ऐसे में Bihar state power company limited ने उपलब्ध बिजली के प्रबंधन को लेकर कार्य योजना तैयार की है। आपूर्ति कंपनियां सर्दियों में उपयोग के बाद बची बिजली को बेचने और गर्मियों में पीक आवर के लिए अतिरिक्त बिजली खरीदने को लेकर विशेषज्ञों से परामर्श ले रही है। तेजस्वी यादव ने इंडिया को घमंडिया कहने पर पीएम को दिया करारा जवाब, एनडीए को ऐसे आउट कर देंगे चुनाव में। डिप्यूटी सीएम तेजस्वी यादव ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का सदन में अभिभाषण पर निशाना साधा। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री के अभिभाषण से देश के लोगों को निराशा हुई। अभिभाषण पर देश के लोग पीएम मोदी से बेरोजगारी, महंगाई और मणिपुर के मसले पर कुछ सुनना चाहते थे, लेकिन उनके पास बोलने के लिए कुछ बचा ही नहीं। इसलिए वे बार बार विपक्षी दलों की एकता और इंडिया पर वो ज्यादा बोलते नजर आए। विपक्ष को घमंडिया कहने पर तेजस्वी यादव ने कहा कि जब से गठबंधन बना है तब से बीजेपी के सभी बड़े नेताओं के अंदर बेचैनी तो दिख रही है। प्रधानमंत्री द्वारा सदन के अंदर कहा गया कि 2028 में भी विपक्ष एक बार फिर मोदी के खिलाफ अविश्वास प्रस्ताव लाएगा, जिसको लेकर तेजस्वी यादव ने कहा कि प्रधानमंत्री को भ्रम है कि वे फिर से सत्ता में आ रहे हैं। बिहार में 14 अगस्त तक भरपूर बरसेगा मानसून, इन पांच जिलों में अब अति भारी और नौ जिलों में भारी बारिश का अलर्ट। बिहार में मानसून फूड मोड में है, फुल मोड में है और बीते तीन चार दिनों से राज्य के कई जिलों में बम्पर बारिश हो रही। मौसमविदों के मुताबिक दक्षिण पश्चिम मानसून का प्रभाव 14 अगस्त तक सूबे में बने रहने का पूर्वानुमान है। ऐसे में आने आने वाले दिनों में बारिश जमकर होगी, जिसके चलते कई जिलों में रेड अलर्ट और येलो अलर्ट जारी किया गया है। वहीं अगर आज की बात करें तो दरभंगा और मधुबनी में बादल जमकर बरस रहे हैं। इसके अलावा अररिया, सुपौल, मधेपुरा, सहरसा, किशनगंज में भी अच्छी बारिश हुई। पूर्व सांसद आनंद मोहन की रिहाई पर टली सुनवाई, अब 26 सितंबर को होगी बहस। पूर्व सांसद आनंद मोहन की रिहाई मामले में सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। इस मामले में फिर से 26 सितंबर को अगली बहस होगी। 26 सितंबर को ही सर्वोच्च सुप्रीम कोर्ट की संयुक्त खंडपीठ के समक्ष द्वारा मामले में से जुड़ी बहस होगी। इस मामले में माननीय उच्चतम न्यायालय ने बिहार सरकार को एडिशनल काउंटर एफिडेविट दाखिल करने का आदेश दिया है। राज्य सरकार को दो सप्ताह का समय दिया गया है। न्यायमूर्ति सूर्यकांत और दीपक दीपांकर दत्ता की पीठ में सुनवाई हुई। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव की सरकार द्वारा आनंद मोहन को जेल से रिहा करने के बाद बिहार जेल मैनुअल 2012 में संशोधन कर कानून को लचीला बनाया गया। उसी के बाद पूर्व सांसद रिहा हो गए। गोपालगंज के तत्कालीन जिलाधिकारी दिवंगत जी कृष्णैया की पत्नी उमा कृष्णैया ने सुप्रीम कोर्ट से उनकी रिहाई आदेश वाली बिहार सरकार के आदेश को रद्द करने की मांग की है। लंदन पेरिस की तरह बनेगा बिहार, सात सौ छियानवे करोड़ रुपए से मिलेगी विकास कार्यों को रफ्तार। राज्य के सभी शहरी निकायों में विकास कार्यों को गति देने के लिए सात सौ छियानवे करोड़ रुपए जारी किए गए हैं। वित्तीय वर्ष 2023-24 में इसे पहली किस्त की राशि के तौर पर जारी किया गया। इनमें उन्नीस नगर निगमों के लिए 307 करोड़ 21 लाख रुपए, एक सौ तिरपन नगर पंचायतों के लिए एक सौ छियानवे करोड़ अंठानवे लाख, जबकि अठासी नगर परिषदों के लिए दो सौ इक्यानवे करोड़ पिचासी लाख रुपए दिए गए हैं। नगर विकास एवं आवास विभाग ने इससे संबंधित आदेश जारी कर दिया है। पटना नगर निगम के सर्वाधिक पिछहत्तर करोड़ निन्यानवे लाख सत्रह हजार रुपए मिले हैं। इसके अलावा गया के लिए इक्कीस दशमलव चार दो करोड़, भागलपुर के लिए अठारह दशमलव जीरो दो करोड़, बिहार शरीफ के लिए सोलह दशमलव सात सात करोड़, मुजफ्फरपुर के लिए सोलह दशमलव चार चार करोड़, दरभंगा के लिए तेरह दशमलव तीन तीन करोड़, पूर्णिया के लिए तेरह दशमलव एक एक करोड़ और सासाराम नगर निगम के लिए बारह दशमलव छह सात करोड़ रुपए जारी किया है। बिहार में बारिश ने पिछले चौवन सालों का रिकॉर्ड तोड़ा। 24 घंटों में दो सौ उनतीस दशमलव पाँच एम एम हुई वर्षा, झील बना समस्तीपुर। बिहार के समस्तीपुर और आसपास के इलाकों में पिछले 24 घंटों से लगातार बारिश हो रही है। बारिश ने पिछले चौवन सालों का रिकॉर्ड तोड़ दिया है। इन 24 घंटों में दो सौ उनतीस दशमलव पाँच एम एम बारिश हुई। इतनी बारिश इस तारीख को अगस्त महीने चौवन सालों से नहीं हुई थी। मानसून में यह पहली बार हुआ है। लगातार बारिश होने से समस्तीपुर शहर झील जैसा बन गया है। शहर की लगभग सभी सड़कों पर एक से दो फुट तक, तक पानी भरा हुआ है, जिससे लोगों की परेशानी बढ़ गई है। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद केंद्रीय कृषि विश्वविद्यालय के मौसम विभागाध्यक्ष डॉक्टर अब्दुल सत्तार ने बताया कि पिछले चौवन सालों में मानसून के दौरान अगस्त महीने के इस तारीख को 24 घंटों में दो सौ उनतीस एम एम बारिश नहीं हुई थी। उन्होंने कहा कि जून से सितंबर तक देखा जाए तो 2007 से दो सौ अड़तालीस दशमलव पाँच एम एम बारिश हुई थी। एक दिन में दो सौ उनतीस दशमलव पाँच एम एम बारिश का नया कीर्तिमान है। पूर्णिया में बना बिहार का दूसरा सिंथेटिक ट्रैक, नीतीश कुमार ने मिथिला को दिया एक और बड़ा तोहफा। नीतीश कुमार की सरकार ने एक बड़ी सौगात पूर्णिया को दी है। पूर्णिया में बिहार का दूसरा सिंथेटिक ट्रैक बनाकर तैयार हो गया है। अब सब कुछ ठीक ठाक रहा तो पूर्णिया में अंतर्राष्ट्रीय स्तर का सिंथेटिक एथलेटिक्स ट्रैक का उद्घाटन इसी वर्ष हो जाएगा। इस स्टेडियम के बन जाने के बाद पूर्वी बिहार के युवाओं को अब यहाँ एथलेटिक्स बनने का अवसर मिलेगा। राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर के धावक धावक भी यहाँ दौड़ नजर आएंगे। पूर्णिया में बने इस ट्रैक पर 200, 400, 800 और 1600 मीटर की दौड़ कराई जा सकती है। इसके अलावा यहाँ बाधा दौड़ का भी आयोजन अब संभव हो जाएगा। डीआरडीओ में साइंटिस्ट के 204 पदों पर भर्ती, 31 अगस्त तक करे आवेदन। रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन ने 204 साइंटिस्ट बी के पदों पर भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए हैं। इस समस्या समय आवेदन प्रक्रिया चल रही है और आवेदन पत्र जमा करने की अंतिम तिथि 31 अगस्त है। इच्छुक और योग्य उम्मीदवार आधिकारिक वेबसाइट www.drdo.government.in के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। इस भर्ती अभियान के तहत रक्षा अनुसंधान और विकास संगठन के में कुल 204 पदों को भरा जाएगा। अनारक्षित श्रेणी के उम्मीदवारों के लिए ऊपरी आयु सीमा 35 वर्ष है। ओबीसी के लिए उम्मीदवारों की अधिकतम आयु 38 वर्ष होनी चाहिए। एससी एसटी वर्ग के लिए उम्मीदवारों की अंतिम आयु 40 वर्ष होनी चाहिए। खबर है, बीपीएससी उनहत्तरवीं के लिए दो दशमलव छह सात लाख आवेदन आए। बिहार लोक सेवा की उनहत्तरवीं सिविल सेवा परीक्षा में आवेदन की अंतिम तिथि बुधवार को समाप्त हो गई। दो लाख सड़सठ हजार अभ्यर्थियों ने आवेदन किया है। 442 पदों पर नियुक्ति होनी है। प्रारंभिक परीक्षा 30 सितंबर को संभावित है। इसमें नेगेटिव मार्किंग होगी। अगर प्रतिस्पर्धा के हिसाब से देखा जाए तो एक सीट के लिए 604 अभ्यर्थी के बीच प्रतिस्पर्धा होगी। इस बार आवेदन पहले की तुलना में कम आए हैं। हालांकि कुछ अच्छे विभागों में रिक्तियां नहीं होने से आवेदन की संख्या कम है। आयोग के सचिव रवि भूषण ने बताया कि अब आवेदन की तिथि नहीं बढ़ाई जाएगी। आयोग निर्धारित समय पर परीक्षा लेगा। कम आवेदन होने से ज्यादा परीक्षा केंद्र बनाने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। अररिया में चिड़ियाघर का निर्माण होगा। 300 एकड़ जमीन चिन्हित की गई। विजिटर्स को घूमने के लिए 10 किलोमीटर लंबी ट्रक भी होगा। पटना से दोगुनी की जमीन पर अररिया में चिड़ियाघर का निर्माण होगा। जिले के रानीगंज इलाके में 300 एकड़ जमीन पर 250 करोड़ की लागत से चिड़ियाघर का निर्माण के लिए राज्य सरकार से अनुमति मिल गई है। यहाँ विजिटर्स के लिए 10 किलोमीटर तक ट्रैक भी बनाया जाएगा। पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन विभाग के अधिकारी के मुताबिक डीपीआर तैयार कर दिल्ली स्थित सेंट्रल जू अथॉरिटी को भेजा गया था। सीजे सीजेडए की ओर से डीपीआर को संशोधित करने के लिए कहा गया है। घायल या बीमार बाघ, शेर, भालू, तेंदुआ सहित अन्य जंगली जानवरों का इलाज कराने के लिए रानीगंज में प्रवेश का दूसरा बड़ा एनिमल हॉस्पिटल बनाया जाएगा। इस दो मंजिले अस्पताल का निर्माण चार एकड़ जमीन पर होगा। अस्पताल में आधुनिक सुविधाएं होगी। जानवरों का अल्ट्रासाउंड किया जाएगा। एक्सरे मशीन भी रखी जाएगी। जानवरों की सर्जरी भी होगी। इसके लिए जानवरों के एक्सपर्ट्स डॉक्टर तैनात किए जाएंगे। पांच डॉक्टरों की टीम रहेगी। डॉक्टर 24 घंटे मौजूद रहेंगे।
नवोदय विद्यालय में कक्षा छह के लिए रजिस्ट्रेशन की तारीख बढ़ी 17 अगस्त तक, कैसे करें आवेदन? जवाहर नवोदय विद्यालय में शैक्षणिक सत्र 2024-25 में कक्षा छह में दाखिला हेतु चयन परीक्षा के लिए ऑनलाइन आवेदन करने की पूर्व निर्धारित तिथि 10 अगस्त से बढ़ाकर 17 अगस्त किया गया है। इस संबंध में नवोदय विद्यालय के प्राचार्य एस त्यागराजन ने बताया कि आवेदन करने की अंतिम तिथि 10 अगस्त निर्धारित थी, परंतु अब तक महज 1222 छात्र छात्राओं के आवेदन प्राप्त हुए, जिसको देखते हुए जवाहर नवोदय विद्यालय समिति ने अगले 17 अगस्त तक समय विस्तारित किया। राज्य में छात्रों के काम नामांकन और हाजिरी वाले कॉलेजों का विलय होगा। राज्य के जिन अंगीभूत कॉलेजों में विद्यालयों विद्यार्थियों का नामांकन नगण्य होगा अथवा उसकी उपस्थिति बहुत कम होगी, उनका नजदीक के कॉलेज में विलय होगा। साथ ही ऐसे कॉलेजों के प्राचार्य पर कार्रवाई की जाएगी। इसको लेकर शिक्षा विभाग ने सख्त हिदायत दी है। विभाग के सभागार में बुधवार को विश्वविद्यालय वार समीक्षा बैठक शुरू हुई। पहले दिन मुंगेर विश्वविद्यालय की बैठक हुई, जिसमें उनके कुलपति, कुलसचिव समेत तमाम पदाधिकारी शामिल हुए। बैठक में विभाग के सचिव वैद्यनाथ यादव ने विश्वविद्यालय को निर्देश दिया कि जिन कॉलेजों में बच्चों की उपस्थिति नहीं है, उनका विलय करने का प्रस्ताव भेजे। बैठक में यह भी बात सामने आई कि कुछ कॉलेज है जहां बच्चों की उपस्थिति 12 से 14 प्रतिशत ही रहती है। विभाग ने भी सभी को निर्देश दिया कि विद्यार्थियों की नियमित कक्षा चले, इसे सुनिश्चित करे। आवश्यकता अनुसार अतिथि शिक्षकों की सेवा भी ले। चतुर्थ वर्ग के कर्मचारी की सेवा आउटसोर्सिंग के माध्यम से प्राप्त करे। इसके लिए विभाग द्वारा एजेंसी भी चिन्हित कर दिया गया है।